हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel accounting master class and this is the tenth lecture. ये मेरा दसवां लेक्चर है on the subject income tax and आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ important term related with income tax. Income tax में यूज होने वाले कुछ फ्रिक्वेंटली यूज होने वाले टर्म्स के बारे में हम पढ़ेंगे आज के लेक्चर में। बट उससे पहले एक बार मैं आपको शॉर्ट में बताना चाहूंगी कि अभी तक हम ये जो टॉपिक है, जो income tax का पेपर हमने शुरू किया है, इसमें हम क्या-क्या पढ़ चुके हैं। तो एक बार वीडियो को पॉज करके ये सारे ही टॉपिक देख लीजिए। ये सारे टॉपिक हमने पिछले जो हमारे नौ वीडियो लेक्चर्स थे उनमें हमने ये सारे टॉपिक बहुत डिटेल में डिस्कस किए हैं, तो इन टॉपिक को भी जरूर देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मतलब सीक्वेंस में पढ़ना काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि जब तक आपको पिछला कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आएगा आगे आप नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए मैं हर वीडियो लेक्चर की नंबरिंग कर रही हूँ, पूरे टॉपिक डिटेल में डिस्कस कर रही हूँ, तो आप भी इन वीडियोस को सीक्वेंस में जरूर देखिए, राइट। तो पिछले जो मेरे वन से लेके नाइन इसके पार्ट हैं income tax के, वो भी आप जरूर देख लीजिएगा। ये हमारा टेंथ पार्ट है, ठीक है, income tax का। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए हम आज का वीडियो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। Assessee, तो आज मैं आपको सबसे पहले बताने वाली हूं कि Assessee कौन होता है। तो Assessee मतलब क्या है, देखिए नाम से ही समझ में आ रहा है, Assessee यानी जिसको एसेस किया जा रहा हो for income tax purpose, income tax के पर्पस से जिसको एसेस किया जा रहा हो। तो Assessee मतलब क्या है, Assessee मतलब पर्सन, ठीक है। और पर्सन क्या होता है ये मैं पिछले लेक्चर में बता चुकी हूँ, पिछला वीडियो मेरा पर्सन पे ही था। पर्सन कौन होता है, पर्सन इंक्लूड्स सेवन पॉइंट इसमें मैंने आपको बताए थे। पर्सन के अंडर में सेवन पॉइंट्स आते हैं। किनको हम पर्सन कह सकते हैं, हम पर्सन इंडिविजुअल को कह सकते हैं, एचयूएफ को कह सकते हैं, कंपनी को कहते हैं, फर्म को कहते हैं, बीओआई एओपी को कहते हैं, ठीक है, आर्टिफिशियल जुरिडिक्शन पर्सन को कहते हैं, ठीक है, लोकल अथॉरिटी को कहते हैं। तो वो सेवन पॉइंट्स मैंने आपसे डिस्कस किए थे पिछले लेक्चर में, ठीक, उनकी डिटेलिंग भी बताई थी। तो इसीलिए अब ये वर्ड पर्सन मैं यूज कर सकती हूँ। अब मैं मान रही हूँ कि आपको पर्सन के बारे में पता है। तो Assessee कौन होता है, Assessee means a person. Assessee मतलब वो पर्सन, वो फर्म भी हो सकता है, वो कंपनी भी हो सकती है, वो लोकल अथॉरिटी भी हो सकती है। तो Assessee means a person who is liable to pay any tax, यानी Assessee मतलब वो पर्सन जो टैक्स पे करने के लिए लिएबल है, उसको हम कहेंगे Assessee, ठीक है। फिर एक और इसका पॉइंट है इसमें कि असेसी मतलब क्या है, एनी पर्सन, यानी वो person who is liable to pay tax, who is liable to pay any other sum of money under this act, यानी असेसी मतलब कोई भी वो पर्सन जो लिएबल है पे करने के लिए कोई भी दूसरा अमाउंट, ठीक है, टैक्स के अलावा दूसरे भी अमाउंट जैसे पेनाल्टी या इंटरेस्ट, ठीक है, कोई भी दूसरा अमाउंट पे करने के लिए लिएबल है under the income tax act, तो उसको भी हम क्या कहेंगे, असेसी। ठीक, ये दूसरा पॉइंट हुआ। तीसरा पॉइंट क्या है, असेसी मतलब who is deemed to be an assessee under any provision of this act, यानी ये जो income tax एक्ट है इसके किसी भी प्रोविजन के तहत the person who is deemed to be an assessee, deemed मतलब होता है कंसीडर, जो असेसी कंसीडर किया जा रहा हो वो भी क्या है, असेसी है। ठीक है, चौथा पॉइंट क्या है, असेसी कौन होता है, वो person who is deemed to be an assessee in default, यानी वो पर्सन जो असेसी इन डिफॉल्ट है under any provision of the income tax act, यानी income tax एक्ट के किसी प्रोविजन के तहत अगर कोई भी पर्सन असेसी इन डिफॉल्ट है तो वो क्या है, असेसी है। अगर deemed to be an assessee है तो वो भी क्या है, असेसी है। कोई भी पर्सन लिएबल है टैक्स पे करने के लिए तो वो भी क्या है, असेसी है। कोई भी पर्सन लिएबल है कोई भी दूसरा अमाउंट, चाहे वो इंटरेस्ट हो पेनल्टी हो, कोई भी दूसरा अमाउंट पे करने के लिए लिएबल है under the income tax act तो वो भी क्या है, असेसी है। ठीक है, तो ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं regarding the term assessee. Assessee क्या होता है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। असेसी क्या है, कोई भी वो पर्सन जो टैक्स पे करने के लिए लिएबल है या कोई भी दूसरा अमाउंट पे करने के लिए लिएबल है, ठीक है, या deemed to be an assessee है या असेसी इन डिफॉल्ट है, राइट। अब आप ये सोच रहे होंगे ये मैम ने ये वर्ड तो बोल दिया deemed to be an assessee, but इसका मतलब क्या होता है, और यहाँ पे मैडम ने बोला है कि असेसी इन डिफॉल्ट, लेकिन इसका मतलब क्या होता है, तो मैं ये दोनों टर्म आपको अभी और डिटेल में समझाती हूँ। देखिए, डीम्ड असेसी मतलब क्या है, डीम्ड मतलब मैंने बताया ना, डीम्ड मतलब होता है कंसीडर करना, ठीक है। The person who is deemed to be an assessee for some other person, यानी वो पर्सन जो दूसरे पर्सन के लिए एक असेसी की तरह मतलब कंसीडर किया जाए, ठीक है, उसे क्या कहेंगे, डीम्ड असेसी। ठीक, डीम्ड असेसी यानी वो पर्सन, सपोज करिए एक पर्सन ए है, ठीक है, वो पर्सन बी के लिए deemed to be an assessee है, यानी a person who is deemed to be an assessee for some other person, यानी पर्सन ए, सपोज करिए ये कोई माइनर है, ये जो बी है कोई माइनर है, तो इस माइनर के बिहाफ में कौन टैक्स पे करेगा, ए पे करेगा ना, तो दिस इज डीम्ड असेसी, यानी वो person who is deemed to be an assessee for some other person, यानी वो दूसरे पर्सन के लिए एक असेसी कंसीडर किया जा रहा है, ठीक है, तो इसको कहा जाएगा डीम्ड असेसी। मिस्टर ए क्या हो जाएंगे, ये डीम्ड असेसी हो जाएंगे, क्योंकि ये दूसरे पर्सन के लिए असेसी कंसीडर किए जा रहे हैं। और ये दूसरा पर्सन कौन हो सकता है, इट कुड बी माइनर, वो माइनर हो सकता है, वो लुनेटिक हो सकता है, वो कोई फॉरेनर हो सकता है, या ऐसा भी हो सकता है कि मिस्टर बी की डेथ हो गई है, ठीक है, मिस्टर बी की डेथ हो गई है और इनका जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, मिस्टर बी की डेथ हो गई है और इन्होंने income tax नहीं पे किया था, सडन अचानक डेथ हुई, तो इनका जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है वो क्या हो जाएगा, वो डीम्ड असेसी हो जाएगा। तो जिस अमाउंट पे अभी टैक्स नहीं पे किया गया है तो मिस्टर बी के बिहाफ में जिनकी अब डेथ हो गई है तो कौन पे करेगा, मिस्टर ए, जो इनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव हैं वो पे करेंगे। तो ये क्या हो गया, मिस्टर ए कौन हो गया, डीम्ड असेसी। ठीक, ये कॉन्सेप्ट समझ में आया? यही देखिए मैंने यहाँ पे लिखा है, after the death of a person, किसी पर्सन की डेथ हो जाए तो उसका जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, this is treated as assessee for the income of the deceased, यानी वो जो मिस्टर बी जो एक्सपायर कर गए उनकी जो इनकम है जिसपे उन्होंने टैक्स नहीं पे किया है, तो उसके लिए डेथ से पहले जो उन्होंने income tax नहीं पे किया है तो उसके लिए उनका जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है वो क्या हो जाता है, डीम्ड असेसी। ठीक है, या फिर कोई एक पर्सन जो किसी फॉरेनर को, माइनर को या लुनेटिक को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, तो वो भी क्या है, डीम्ड असेसी। ठीक, तो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया डीम्ड असेसी का। अब देखते हैं assessee in default. Assessee in default, देखिए डिफॉल्ट मतलब क्या होता है, डिफॉल्ट मतलब कोई काम करना था, ठीक है, जो नहीं कर पाए, कोई काम करने में फेल हो गए, नहीं कर पाए, करना था, ठीक है, जिस काम के लिए रिस्पॉन्सिबल थे वो काम किया ही नहीं, तो वही क्या है, डिफॉल्ट कर गए। ठीक है, तो असेसी इन डिफॉल्ट क्या होता है, असेसी इन डिफॉल्ट मतलब सपोज करिए कोई पर्सन रिस्पॉन्सिबल है फॉर डूइंग एनी वर्क, यानी कुछ काम करने के लिए वो रिस्पॉन्सिबल था लेकिन उसने वो काम नहीं किया, ही फेल टू do it, तो उसे क्या कहेंगे, असेसी इन डिफॉल्ट। जैसे एग्जाम्पल के लिए ये ए है, ये बी है, ठीक है, ए ने, ए ने बी को कुछ पेमेंट दिया, ठीक है, सपोज करिए बी एम्प्लॉय है, ए एम्प्लॉयर है, ठीक है, ए क्या है, एम्प्लॉयर है और बी एम्प्लॉय है, ठीक है, तो ए ने बी को कुछ पेमेंट दिया, ठीक, तो ए को जो है टीडीएस डिडक्ट करना था, tax deducted at source, TDS deduct करना था, ए ने टीडीएस डिडक्ट नहीं किया, ठीक है, तो ये क्या हो गया, असेसी इन डिफॉल्ट। ठीक है, और सपोज करिए इसने टीडीएस डिडक्ट किया लेकिन इसने गवर्नमेंट ट्रेजरी में, मतलब गवर्नमेंट को वो अमाउंट डिपॉजिट नहीं किया, तो ये क्या हो गया, असेसी इन डिफॉल्ट। ठीक है, तो यही होता है कॉन्सेप्ट असेसी इन डिफॉल्ट का। ठीक, यहाँ देखिए मैंने लिखा है कि if a person while making a payment to another person, जब एक पर्सन दूसरे पर्सन को पेमेंट करता है then he is liable to deduct income tax at source, उसको टीडीएस काटना होता है, income tax deducted at source, यानी income tax काटना होता है, लेकिन अगर उसने नहीं काटा, ठीक है, तो और अगर काट भी लिया, ठीक है, लेकिन डिपॉजिट नहीं किया, ठीक है, then he he will be treated as assessee in default, right. जैसे एग्जाम्पल के लिए याद है कैजुअल इनकम वाला जो मेरा लेक्चर था, उसमें मैंने बताया था ना, अगर कोई कैजुअल इनकम होती है, गेम वगैरह से कोई गेम जीता है आपने, कोई कॉन्टेस्ट, कोई लकी ड्रॉ जीता है और उसमें दस हजार से ज्यादा की इनकम हो रही है आपकी, ठीक है, तो वहां पे क्या होता है, टीडीएस कटता है।
ठीक, तो जो ऑर्गेनाइजर है उसने अगर टीडीएस नहीं काटा, ठीक, तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा एसएससी इन डिफॉल्ट। ठीक, तो this is the concept of Assessee in default, यही कॉन्सेप्ट है एसएससी इन डिफॉल्ट का। आई होप आपको अच्छे से अब समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले आपको थोड़ा बताना चाहूंगी कि this is the list of subject जो मैं आज की तारीख यानी अगस्त 2022 तक अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। ये सारे सब्जेक्ट, ठीक है, इन सब की मैंने सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है, जरूर मेरे चैनल पे जाएं, इन वीडियो से पढ़ें, खुद भी पढ़ें और फ्रेंड के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। ठीक, और ये अभी तक है, अगर ये वीडियो आप कुछ महीने बाद, कुछ साल बाद देख रहे हैं तो इसमें मैं काफी न्यू सब्जेक्ट ऐड कर चुकी होंगी, ये अभी तक है। तो बेटर होगा कि आप जाके प्लेलिस्ट चेक करिए कि कौन-कौन से सब्जेक्ट मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। 500 से भी ज्यादा वीडियो लेक्चर्स मैं आज की तारीख तक अपलोड कर चुकी हूँ। तो ये सब मैंने आपके लिए किया है, जरूर इसका फायदा उठाइएगा। और चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। लेक्चर यूजफुल लगे, लगे कि कंटेंट अच्छा था, कुछ समझ में आया, ये टाइम वेस्ट नहीं है, हम कुछ नया सीख के जा रहे हैं, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और प्लीज मुझे कमेंट करके भी बताया करिए कि हाउ इज दिस लेक्चर, ये लेक्चर कैसा था, आपको समझ में आया कि नहीं आया। और नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस करिएगा, तभी आपको जो मेरे अपकमिंग वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन मिल पाएगी। ठीक है, और अगर मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं, अगर चाहते हैं कि मैं कुछ बेटर रिसोर्सेज यूज करके कुछ और ज़्यादा वीडियोस ला सकूं, तो प्लीज़ मेरे चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन कर लीजिए। आपको सब्सक्रिप्शन के बटन के बगल में आपको एक ज्वाइन का बटन मिलेगा, जिसको आप क्लिक करके मेरे चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कुछ और इंपॉर्टेंट टर्म्स हम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट जो टर्म है दैट इज प्रीवियस ईयर। वैसे ये जो प्रीवियस ईयर है ये मैं पिछले पहले भी डिस्कस कर चुकी हूँ पिछले वीडियोस में, बट एक बार फिर से, क्योंकि प्रीवियस ईयर से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो मुझे दरअसल बताना है, तो इसलिए ये मैं फिर से एक बार ये मैंने टॉपिक उठाया है प्रीवियस ईयर। तो प्रीवियस ईयर क्या होता है? वो ईयर जिसमें इनकम इज अर्न, वो साल जिसमें आप इनकम अर्न करते हैं ना, उसको कहते हैं प्रीवियस ईयर। और असेसमेंट ईयर क्या होता है? अगला साल जिसमें उस इनकम को एसेस किया जा रहा हो, वो ईयर जिसमें इनकम इज टैक्सेबल, उसको कहा जाता है असेसमेंट ईयर। ठीक, जैसे एग्जांपल लेते हैं, अभी चल रहा है अगस्त 2022, ठीक है, तो अगस्त 2022 के लिए प्रीवियस ईयर क्या है? 2021-2022 का जो ईयर था, फर्स्ट अप्रैल 2021 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक का ईयर था, वो क्या था? Previous year. और असेसमेंट ईयर क्या है? असेसमेंट ईयर ये है 2022-23, ये असेसमेंट ईयर है। ठीक है, तो this is previous year and assessment year. ठीक, अब इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि सपोज करिए कोई नया बिजनेस सेटअप किया है, कोई नया प्रोफेशन, कोई नया बिजनेस सेटअप किया है, ठीक है, कोई new source of earning start हुई है, तो उस केस में प्रीवियस ईयर क्या होगा? उस केस में प्रीवियस ईयर क्या होगा? सपोज करिए आपने अगस्त 2021 से कुछ नया बिजनेस स्टार्ट किया है, ठीक है, कुछ न्यू सोर्स ऑफ अर्निंग शुरू हुई है, तो उस केस में प्रीवियस ईयर क्या होगा? क्या प्रीवियस ईयर फर्स्ट अप्रैल 2021 से शुरू होगा? बताइए, क्या प्रीवियस ईयर फर्स्ट अप्रैल 2021 से शुरू होगा? नहीं, जब से आपकी इनकम शुरू हुई है तब से आपका प्रीवियस ईयर शुरू होगा। तो वही देखिए लिखा है previous year will begin from the date of setting up of new business. जिस तारीख से आपका नया बिजनेस सेटअप हुआ, जहां से नई अर्निंग, जो न्यू सोर्स ऑफ अर्निंग है, जब से आपकी नई अर्निंग शुरू हुई तब से आपका प्रीवियस ईयर शुरू हुआ। तो इसलिए कोई नया बिजनेस होता है ना, तो उसमें जो फर्स्ट प्रीवियस ईयर होता है वो जनरली लेस देन 12 मंथ होता है, दस, अ, बारह महीने से कम का समय होता है। तो अगर आपने कोई नया बिजनेस अगस्त 2021 में शुरू किया है तो आपके प्री, आपका प्रीवियस ईयर कौन सा क्या होगा? आपका प्रीवियस ईयर होगा अगस्त 2021 से लेके मार्च 2022, ये आपका प्रीवियस ईयर होगा। ठीक, फर्स्ट अप्रैल से मत ले लीजिएगा, ठीक है, जब से इनकम शुरू हुई तब से लेंगे ना, तो प्रीवियस ईयर होगा अगस्त 2021 से लेके मार्च 2022 तक। ठीक, यहाँ तक समझ में आया? चलिए अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताने जा रही हूँ, इसीलिए मैंने ये टॉपिक प्रीवियस ईयर एक बार फिर से उठाया। ये काफी इंपॉर्टेंट है कि exceptions to the general rule. हम जानते हैं प्रीवियस ईयर की जो अर्निंग होती है, ठीक है, उसको असेसमेंट ईयर में उस पर टैक्स मतलब चार्ज किया जाता है। जो भी अर्न किया है प्रीवियस ईयर, पिछले फाइनेंशियल ईयर में जो भी अर्न किया है उस पर टैक्स इस साल असेस किया जाता है, उस पर चार्ज किया जाता है। ठीक, ये तो जनरल रूल हो गया, लेकिन इसमें कुछ एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन क्या है? Taxation of previous year income during the same year. यानी कुछ एक्सेप्शन अब मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ, जहां पे क्या होता है कि प्रीवियस ईयर की जो इनकम है, पिछले साल की जो इनकम है, पिछले फाइनेंशियल ईयर की जो इनकम है, वो उसी साल उस पर टैक्स चार्ज किया जाता है। ठीक है, तो ये आपसे अब मैं पांच पॉइंट डिस्कस करने जा रही हूँ। इन पांच कंडीशंस में जो प्रीवियस ईयर की इनकम है उसको उसी साल उस पर टैक्सेशन चार्ज होता है। ठीक, सबसे पहला केस, अगर ऑन डिसकंटिन्यूएंस ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन, अगर सपोज करिए कोई बिजनेस है, कोई प्रोफेशन है, उसको डिसकंटिन्यू किया जा रहा है, उसे बंद किया जा रहा है, ठीक है, डिसकंटिन्यू किया जा रहा है, बंद किया जा रहा है। जैसे चलिए अभी का एग्जांपल लेते हैं, सपोज करिए अगस्त 2022 चल रहा है, ठीक है, तो अभी हम अगस्त 2022 को ही कोई बिजनेस है जिसे हम बंद कर रहे हैं, कोई प्रोफेशन है जिसे बंद कर रहे हैं, तो उस केस में जो इनकम है, income from the expiry of the previous year, यानी प्रीवियस ईयर यानी 2021-22, ठीक है, 2021-22 की जो एक्सपायरी है तब से लेकर के जब मैं अपना बिजनेस डिसकंटिन्यू कर रही हूँ तब तक जितनी भी इनकम हुई है उस पे जो टैक्स लगेगा उसे इसी साल पे करना है। ठीक है, ये बात समझ में आई? This is the exception, ये एक्सेप्शन है। कुछ केसेस जहाँ पे प्रीवियस ईयर की आ, मतलब जहाँ पे इनकम पे जो टैक्स है वो इसी साल पे करना है। पहला क्या है, ऑन डिसकंटिन्यूएंस ऑफ बिजनेस, यानी अगर बिजनेस डिसकंटिन्यू कर रहे हैं तो इनकम जो है expiry of previous year for the assessment year and जिस तारीख को आप डिसकंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है, डिसकंटिन्यूएंस जिस तारीख को हो रहा है उस तारीख तक जितनी इनकम है उस पर टैक्स अभी पे करना है, इसी सेम असेसमेंट ईयर में पे करना है। ठीक है, तो ये पहला केस हो गया। दूसरा केस क्या है, income of person leaving India, यानी अगर कोई पर्सन इंडिया छोड़ के जा रहा है, ठीक है, कोई भी इंडिविजुअल इंडिया छोड़ के जा रहा है और उसकी कोई ऐसी इंटेंशन नहीं है कि वो वापस रिटर्न बैक होगा इंडिया में, ठीक है, तो उस केस में उसकी जो भी इनकम होती है टिल द कब से कब तक की expiry of the previous financial year, ठीक है, यानी अगर सपोज करें, फिर से वही एग्जांपल लेते हैं, अगस्त 2022 अभी कोई पर्सन जा रहा है, ठीक है, तो जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर था उसकी एक्सपायरी यानी थर्टी फर्स्ट मार्च उसकी एक्सपायरी है ना, तब से लेकर के अभी अगस्त 2022 तक उसने जो भी इनकम अर्न की है वो सेम असेसमेंट ईयर में उस पे वो टैक्स पे करेगा। ठीक है, ये बात समझ में आई। जो भी प्रोबेबल डेट है of of his departure from India, India से जाने का जो भी प्रोबेबल डेट है, अगर अगर वो अगस्त 2022 को जा रहा है तो 31 मार्च जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर था उसकी जो एक्सपायरी है उसके बाद से लेकर के अभी अगस्त तक उसने जितना कमाया है वो उस पर income tax दे के जाएगा, अगर उसकी कोई इंटेंशन नहीं है वापस आने की तो। ठीक, ये हो गया दूसरा केस। तीसरा केस क्या होगा? तीसरा केस है income of an association of person, body of individual या फिर artificial jurisdiction person form for particular event या पर्पस। अगर जो एओपी है, बीओआई है या आर्टिफिशियल जुरिडिक्शन पर्सन जो किसी पर्टिकुलर इवेंट, किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए फॉर्म किए गए थे, ठीक है, तो उनकी जो इनकम है और अब वो डिसॉल्व होने जा रहे हैं, ठीक है, अब उन्हें खत्म किया जा रहा है, वो डिसॉल्व होने जा रहे हैं। अगर वो इस अगस्त 2022 में डिसॉल्व होने जा रहे हैं, कोई एओपी था, बीओआई था या ये जो आर्टिफिशियल जुरिडिक्शन पर्सन है, ये अगर अगस्त 2022 में डिसॉल्व होने जा रहे हैं, ये किसी स्पेशल पर्पस से फॉर्म किए गए थे, वो काम पूरा हो गया, अब ये डिसॉल्व होने जा रहे हैं अगस्त 2022 में, तो इन्होंने जितनी भी इनकम अर्न की है from the expiry of previous financial year, यानी थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार दो हज़ार बाईस ये जो एक्सपायरी है उसके बाद से लेके, यानी फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेकर के अगस्त 2022 तक इनकी जो भी इनकम है वो इसी फाइनेंशियल सेम असेसमेंट ईयर में उस पर टैक्स चार्ज होगा। ठीक है, वो सेम इसी उस पर टैक्स पे करेंगे। ठीक है, तो ये तीसरी कंडीशन है। चौथी क्या है? चौथी है transfer of property to avoid tax. Next क्या है? ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी। चौथी कंडीशन क्या है? Transfer of property to avoid tax, यानी अगर कोई एसएससी, ठीक है, अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफर करता है टैक्स को अवॉइड करने के लिए, प्रॉपर्टी अपनी वाइफ के नाम पे या अपने बेटे के नाम पे, ठीक है, टैक्स को अवॉइड करने के लिए कोई एसएससी अपनी प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करता है, तो उस केस में जो भी इनकम वो अर्न करता है from the period from expiry of previous year, ठीक है, जो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर, वही सेम अगर हम केस लें, अगर अगस्त 2022 में कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर की जा रही है, ठीक है, अभी इसी महीने कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर की जा रही है, तो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर की जो एक्सपायरी है, एक्सपायरी थर्टी फर्स्ट मार्च को है, यानी फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेकर के फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेके अगस्त 2022 तक की उसकी जो भी इनकम है दैट वुड बी टैक्सेबल, मतलब वो उस पर जो भी टैक्स पे करना है वो सेम असेसमेंट ईयर में पे करना है, ठीक है। Expiry of previous year to the date when assessing officer commence, ये जो ट्रांसफर का जो प्रोसीजर है, यानी ये जो असेसिंग ऑफिसर है अपनी ये जो प्रोसीडिंग जब से शुरू करे, ठीक है, जो अगर अगस्त 2022 में शुरू होती है तो इसके बीच की जो इनकम है उस पर टैक्स इसी असेसमेंट ईयर में पे करना है, ठीक है। तो ये चौथा एक्सेप्शन है। पांचवा केस क्या हो सकता है कि income of non resident from shipping business. अगर सपोज करिए कोई नॉन रेसिडेंट है, ठीक है, वो शिपिंग बिजनेस में है, कैरी कर रहा है शिपिंग बिजनेस, ठीक है, और वो इनकम डिराइव, वो इनकम अर्न कर रहा है इंडियन पोर्ट पे, ठीक है, इंडियन पोर्ट से वो कुछ पैसेंजर कैरी कर रहा है, कुछ लाइव स्टॉक कैरी कर रहा है, कुछ गुड्स कैरी कर रहा है, शिप कर रहा है, ठीक है, और वो इंडियन पोर्ट से कुछ अर्न कर रहा है, ठीक है, और वो नॉन रेसिडेंट है और वो शिपिंग बिजनेस कर रहा है, तो उस केस में जो भी इनकम वो अर्न कर रहा है ना, वो उस पर टैक्स इसी असेसमेंट ईयर में पे करके जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो नॉन रेजिडेंट है, दोबारा पता नहीं अपनी शिप लेके आए कि नहीं आए, ठीक है, तो वो जो भी इंडियन पोर्ट से जो भी अर्न कर रहा है, अ, कैरी करके गुड्स या, अ, पैसेंजर या लाइव स्टॉक कैरी करके जो भी इनकम अर्न कर रहा है उस पर उसे टैक्स इसी फाइनेंस, इसी असेसमेंट ईयर पे उसे टैक्स दे के जाना है, ठीक है। तो ये पांचवी कंडीशन है। तो ये पांच क्या है, ये पांच एक्सेप्शंस हैं, exceptions to the general rule. वरना प्रीवियस ईयर की इनकम पे कब हम टैक्स पे करते हैं, असेसमेंट ईयर में पे करते हैं ना, ठीक है। लेकिन ये जो पांच कंडीशन अभी मैंने आपसे डिस्कस की है, ये क्या है, एक्सेप्शंस हैं, जहां पे सेम ईयर की जो इनकम होती है उसमें उसी असेसमेंट ईयर पे टैक्स पे किया जाता है। ये पांच केसेस, और ये काफी इंपॉर्टेंट है, अलग से पूछे भी जाते हैं, राइट। तो चलिए, this was all about today's video. ये था आज के वीडियो का कंटेंट। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। तो चलिए अब हम मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.